हेलो एवरीवन, मैं Anand Arora A F J computer classes Jaipur से। मैं कई भर्तियों के बारे में आप सभी के साथ बात करना चाहूँगा, जैसे कि अधीनस्थ की एलडीसी की भर्तियाँ और सूचना सहायक से रिलेटेड एसएससी की भर्तियाँ। इन सभी के अंदर किसी में केवल इंग्लिश लैंग्वेज का टाइपिंग टेस्ट है तो किसी में हिंदी में और किसी में तो दोनों लैंग्वेज में टाइपिंग टेस्ट लिए जाएँगे। अब मैं एक एक भर्ती के बारे में थोड़ा सा चल के आप सभी के सामने कुछ बोलना चाहूँगा। सबसे पहले मैं बात करता हूँ सूचना सहायक। सूचना सहायक का जैसे कि रिजल्ट आप सभी को पता ही है, आने वाला है। लेकिन मैं आप सभी को एक बात कहूँगा, बहुत से ऐसे कैंडिडेट है जिन लोगों ने टाइपिंग सीख ली है, वो गलती क्या कर रहे हैं, वो रिजल्ट के डिले होने से वो क्या कर रहे हैं, प्रोग्रामर की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं, लेकिन टाइपिंग को बिल्कुल ही निगलेक्ट कर रहे हैं। मैं ये कहूँगा कि आप लोग घर पे टाइपिंग करते रहें, लेकिन ये नहीं है कि आप लोग टाइपिंग को बिल्कुल ही छोड़ दें। 15 से 20 मिनट आप इंग्लिश की टाइपिंग, 15 से 20 मिनट आप इंग्लिश की टाइपिंग जरूर करें, ताकि जैसे ही एग्जाम का रिजल्ट आएगा वैसे ही आप लोगों को दिक्कत नहीं आए। इन दिनों टाइपिंग टेस्ट में बहुत बड़े बदलाव देखे जा रहे हैं। जैसे कि मैं आप लोगों को बात बोलूं, सबसे पहले तो टाइपिंग टेस्ट के अंतर्गत अल्ट कीज आ रही हैं, डिजिट्स आ रहे हैं और वर्ड्स की जो लेंथ है वो बहुत ज़्यादा बढ़ा दी गई है और कुछ मैटर ऐसा आ रहा है जो कि जनरली हम पढ़ते नहीं है, वो मैटर हमारे सामने निकल के आ रहा है। देखिए, आप लोगों की सूचना सहायक वालों की स्पीड केवल मांगी गई है, 20 की स्पीड मांगी गई है, लेकिन मैं ये कहूंगा भले 20 की स्पीड मांगी गई हो, लेकिन अगर आपको एग्जाम, आज के एग्जाम्स को क्लियर करना है तो कम से कम आपकी 35 की स्पीड होनी चाहिए, ताकि अभी आप लोग जो अभी आप लोगों के कंसर्न में सिस्टम असिस्टेंट का पेपर दे के आए हैं या सूचना सहायक का पेपर दे के आए, सॉरी Stenographer का पेपर दे के आए हैं, उनसे ये बात पूछना कि भाई आप लोगों की क्या एग्जाम में स्पीड रिड्यूस हुई थी, वो आपको खुद कहेंगे कि हमारी स्पीड 10-10 की रिड्यूस हुई है। क्यों? क्योंकि ऐसे मैटर पे हम टाइपिंग करके ही नहीं गए थे, किसी ने अनुमान ही नहीं लगाया था कि डिजिट्स वहां पे आ जाएंगे। अल्ट कीज तो लास्ट ईयर आई थी, लेकिन इस बार क्या कर दिया गया है, बीच में डिजिट्स को भी ऐड कर दिया गया है। तो हमें हर एंगल से मैटर की प्रैक्टिस भी करनी पड़ेगी, यानी आप लोगों का मैटर कैसा भी आ जाए तो आप लोगों को 10 या 15 की स्पीड प्लस लेके चलनी है। अगर आप टाइपिंग सीख चुके हैं तो इंस्टीट्यूट से घर पे शिफ्ट होते हुए आप लोग घर पे 15-20 मिनट इंग्लिश, 15-20 मिनट हिंदी की टाइपिंग जरूर करें। अब बात करते हैं अधीनस्थ के अंतर्गत जो स्टेनो की भर्ती है, जिसका सबसे पहले आप लोगों का रिटन टेस्ट होगा, फिर आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। देखिए मैं ये कहूंगा कि जो अधीनस्थ वाली स्टेनो है उसके अंतर्गत केवल और केवल पहला रोल जो इंपॉर्टेंट रोल है आपका रिटर्न का, फिर उसके बाद जो, जो सेकंड रोल है वो आपका स्टेनो का रहेगा और थर्ड रोल रहेगा आपका टाइपिंग का। एफिशिएंसी इसमें आती नहीं है। तो मैं आप लोगों को ये कहूंगा कि टाइपिंग इतनी नीड नहीं है, आप लास्ट में भी कवर कर सकते हैं, लेकिन हाँ अगर आप सेफ जोन में जाना चाहते हैं तो आप टाइपिंग छोड़कर घर पे टाइपिंग घर पे प्रैक्टिस करते हैं और रिटर्न के अंदर जितने भी मैक्सिमम मार्क्स आप लोग ला सकते हैं वो आप लोग लेके आए।
ताकि आप लोगों को दिक्कत नहीं आए। और अगर आप लोग रिटर्न में अच्छे हैं तो टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन करें, और अगर आप लोगों की स्टेनो अच्छी है और उसको और भी बेहतरीन करने के लिए अलग अलग वर्ड्स की आउटलाइन बनाएँ, ताकि एग्ज़ाम के अंतर्गत आप लोगों को बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आए। अब हम आते हैं एसएससी के अंदर। एसएससी के अंदर केवल इंग्लिश लैंग्वेज में आप लोगों का टाइपिंग टेस्ट होता है। तो मैं ये कहूँगा कि जिसके अंतर्गत 10 प्लस टू के अंदर 35 की स्पीड मांगी जाती है और सीजीएल के अंतर्गत 27 की स्पीड मांगी जाती है। इतनी स्पीड लाने में कम से कम 35 की स्पीड लाने में दो से तीन महीने का टाइम लगता है और सत्ताईस की स्पीड लाने में मैं मान के चलता हूँ दो महीने के अंदर अंदर स्पीड डेफिनेटली आ जाती है। तो सेफ़ जोन में जाने के लिए मैं यही बोलूँगा कि आप लोग टाइपिंग अभी से सीख लें एंड मूवमेंट में आप लोगों की स्पीड नहीं बढ़ पाती, जिसके कारण आप लोग काफ़ी टाइमिंग देते हैं, आठ आठ नौ नौ घंटे टाइपिंग देते हैं। और जिसके नतीजा ये होता है कि स्पीड कुछ दिन तो बढ़ती है, लेकिन आफ्टर सम टाइम बाद स्पीड बढ़ने की बजाय घटना स्टार्ट हो जाती है। तो मैं यही कहूँगा कि आप लोग अगर इन तीनों भर्तियों में से किसी की भी तैयारी कर रहे हैं तो अपना मैनेजमेंट बढ़िया बना के चलें, जो कि मैंने प्रॉपरली सारा बता दिया। और इन तीनों भर्तियों से रिलेटेड आप लोगों को कोई भी क्वेरी करनी है, कोई भी क्वेश्चंस हैं, तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप लोग अपना क्वेश्चन रखें, ताकि मैं आप लोगों का अगले वीडियो के अंतर्गत पार्ट सेकंड के अंदर इसी वीडियो का मैं आप लोगों को उन क्वेश्चनों का जवाब भी दे सकूँ। शुक्रिया, जय हिंद, जय भारत।